दोस्तों, अगर आपका pdf फाइल के साथ डेली काम होता है, मतलब pdf को आपको Word में कभी कन्वर्ट करना पड़ता है, कभी excel में या कभी ppt में कन्वर्ट करना पड़ सकता है, या फिर pdf को मर्ज करना है, pdf को आपको कॉम्प्रेस करना है, pdf को लॉक करना है, अनलॉक करना है, ये सारी चीज़ें अगर आपको pdf के साथ करनी है तो वो सारी चीज़ें एक जगह पर आप कर सकते हैं। जी हाँ, मैं लेके आया हूँ ऐसे एक वेबसाइट की इंफॉर्मेशन जो आपको फ्री में pdf के साथ ये सारे काम करवा के दे सकती है। तो इसे अगर आपको जानना है डिटेल में तो ये वीडियो एंड तक देखिए। मैं Satish कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि pdf के साथ हम ढेर सारी चीज़ें कर सकते हैं, तो इसे करने के लिए आपको विजिट करना पड़ेगा आपके डेस्कटॉप के ऊपर light P D F dot com, जो कि मैंने विजिट किया मेरे ब्राउजर में light P D F dot com. Description में मैंने आपके लिंक छोड़ दी है, राइट। आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने आएगा जिसमें आपको ढेर सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। जैसे आप यहाँ पे देख पाएंगे pdf to Word, sign pdf, मतलब pdf में आप साइन भी कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं pdf में, ओसीआर यानी ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन, pdf या इमेज के अंदर के जो टेक्स्ट है वो भी वो रीड करता है। और ये ढेर सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल रही है बिल्कुल फ्री में ऑनलाइन इस वेबसाइट की मदद से। अब मैं यहाँ पे डेमो करके दिखाऊंगा आपको स्टेप बाय स्टेप ये काम कैसे करता है, ताकि आपको यकीन हो जाए भाई ये आपके काम की वेबसाइट है। तो सबसे पहला ऑप्शन मैं ले रहा हूँ यहाँ पे pdf to Word, जो कि मैं यहाँ पे फोकस करके आपको दिखा रहा हूँ, pdf to Word, right. So pdf to Word इस ऑप्शन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो जैसे मैंने क्लिक किया मेरे सामने आ रहा है pdf to Word और चूज फाइल ऑप्शन। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि भाई ये वाली फाइल, पहली जो फाइल दिखाई दे रही है पेन ड्राइव डिजाइन, मेरे पास pdf फाइल पहले से मैंने लेके रखी है इस फोल्डर में, और ये फोल्डर में से ये फाइल मैंने सिलेक्ट कर ली pdf की और मैंने इसे ओपन की। ये फटाफट यहाँ पे अपलोड हो रही है, दिखाई दे रहा है। ये बहुत फास्ट है, इसका लाइट स्पीड है एक्चुअली, इसलिए इसका नाम है लाइट pdf। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है अपलोड सक्सेसफुली, कन्वर्ट बटन पे आप टैप करो और ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुका है। Zero one two three four five percentage और उसके बाद डायरेक्टली यहाँ पे वो कन्वर्ट सक्सेसफुली लिख के आ जाता है। क्या बात है। डाउनलोड बटन पे क्लिक कीजिए। जैसे आप यहाँ पे डाउनलोड करोगे, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिखाई दे रहा है एक वर्ड फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ इस वर्ड फाइल पे और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ये वर्ड फाइल में आ चुका है जो मेरा pdf था। मैं pdf भी मैं साथ में आपको दिखाना चाहूँगा। आ, मैं मेरे फोल्डर में जाता हूँ और ये था मेरा पेन ड्राइव डिज़ाइन वाला pdf। ये pdf है, यहाँ पे आप एडिट नहीं कर पा रहे हो, लेकिन अभी हमने इसका Word में कन्वर्ट किया है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इनेबल एडिटिंग पे क्लिक कर देता हूँ Word में, and now you can check it out. यहाँ पे मैंने स्किल कोर्सेज लिखा है, तो इसकी जगह मैं कुछ और लिखना चाहता हूँ तो मैं लिख सकता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने डिलीट किया है उसको और मैंने यहाँ पे लिख दिया पेन ड्राइव कोर्सेज, जो कि हमारा नया प्रोजेक्ट लॉन्च हो रहा है आपके लिए। पेन ड्राइव में आपको मिलेंगे हमारे सारे कोर्सेज लर्नमोप्रो डॉट कॉम पे जितने भी है, राइट। तो इसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा कभी। फिलहाल ये आपको दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं, जो चाहिए वो चेंजेस आप कर सकते हैं, क्योंकि ये pdf Word में कन्वर्ट हो चुका है, है ना इंटरेस्टिंग। अब आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है साइन pdf, यहाँ पे आप क्लिक करो, फिर इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आएगी, यहाँ पे क्लिक करो, फिर आप जो pdf पे साइन करना चाहते हैं उस pdf को आप सिलेक्ट करके यहाँ पे ओपन कर लो। ये pdf यहाँ पे ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है क्रिएट सिग्नेचर। देखिए क्रिएट सिग्नेचर पे क्लिक करके आप ड्रॉ सिग्नेचर कर सकते हैं। तो मेरी सिग्नेचर जो भी है माउस से मैं यहाँ पे इस तरह से ड्रॉ कर देता हूँ और सेव कर देता हूँ। इस सिग्नेचर को मैं जहाँ चाहिए वहाँ पे रख सकता हूँ। तो सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, मैं इसे क्लोज करना चाहता हूँ। क्रिएट सिग्नेचर में जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे, मैं फोकस करता हूँ क्रिएट सिग्नेचर में जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है ड्रॉ सिग्नेचर, अपलोड और Certificate भी है। तो ये भी आप ट्राई कर सकते हैं कि सिग्नेचर आपके पास पहले से है तो आप उसे अपलोड भी कर सकते हैं यहाँ पे। तो इसके बाद आगे भी ढेर सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि एडिट pdf है। मैं एडिट pdf पे जब क्लिक करूंगा तो वो रिकमेंड करेगा कि भाई उसका सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो। लेकिन जब आप नीचे आ जाओगे एडिट pdf में स्क्रॉल करके इस तरह से, तो यहाँ पे आपको मिल रहा है कि pdf के साथ आप क्या क्या कर सकते हैं। pdf को मर्ज कर सकते हैं, pdf को स्प्लिट कर सकते हैं, वाटर मार्क ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं मर्ज करके देखना चाहता हूँ, मर्ज pdf, मेरे पास दो pdf पड़ी है, उन्हें मैं मर्ज करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे चूज फाइल बटन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे पेन ड्राइव वन डिजाइन और पेन ड्राइव टू डिजाइन ऐसे दोनों pdf फाइल मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। मैंने इसे ओपन कर लिया है। अब आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि भाई ये दोनों pdf यहाँ पे मर्ज हो जाएगी अगर मैं यहाँ पे मर्ज बटन पे क्लिक कर दूंगा। दिखाई दे रहा है ये मर्ज बटन पे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं मर्ज करूँगा पेन ड्राइव डिजाइन्स नाम करके एक नई फाइल यहाँ पे मर्ज हो रही है। तो जैसे मैंने मर्ज पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं merge PDF successfully and download button यहाँ पे दिया गया है, राइट। सो मैं यहाँ पे डाउनलोड बटन पे क्लिक करता हूँ, देखता हूँ कि ये दोनों pdf एक साथ मर्ज हो चुके हैं कि नहीं है। पहले पेन ड्राइव डिज़ाइन वन में ये था, मतलब ये मेरे पेन ड्राइव का इतना ही डिज़ाइन है, और दूसरे पेज में ये मेरा डिज़ाइन था। तो ये दोनों पेजेस यहाँ पे आ चुके हैं। अगर आप क्रॉस वेरीफाई करना चाहते हो तो pen drive one design PDF मैं आपको दिखाता हूँ, ये इतना ही है, ये एक पेज है। और दूसरा जो था हमारा पेन ड्राइव टू डिज़ाइन, ये pdf था और उसमें ये था। तो दोनों के दोनों यहाँ पे हमारे मर्ज होके इस पेज में आ चुके हैं, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों के दोनों मर्ज हो चुके हैं। और मर्ज pdf के अलावा आप pdf में वाटर मार्क भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं वाटर मार्क ऐड करके दिखाता हूँ, वाटर मार्क pdf। उसके बाद चूज फाइल पे क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, कोई भी एक मेरी pdf ले लूंगा। यहाँ पे दिखाई दे रहा है how to use learn more pro pen drive courses, ये वाली फाइल मैंने ओपन कर ली है। और यहाँ पे मैं टेक्स्ट वाटरमार्क अगर ऐड करना चाहता हूँ, राइट साइड में आप देख सकते हैं टेक्स्ट वाटरमार्क और इमेज वाटरमार्क, ऐसे दो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। तो आप टेक्स्ट वाटरमार्क ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि भाई कौन सा टेक्स्ट है, इस टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए और टेक्स्ट वाटरमार्क यहाँ पे लिख दो। सपोज मुझे लिखना है यहाँ पे लर्न मोर प्रो कोर्सेस, और तो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है नीचे टेक्स्ट वाटरमार्क आ रहा है। इसकी साइज एंड ऑल आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे एरियल ब्लैक की जगह मैं इसे फ्रैंकलिन गोथिक फॉन्ट रखना चाहता हूँ, इसकी साइज में बढ़ाना चाहता हूँ, so I can do it, right. यहाँ पे सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता टेक्स्ट वाटरमार्क, मैं चाहता हूँ इमेज वाटरमार्क। तो मैं इमेज पे क्लिक करूंगा, सिलेक्ट इमेज, और मेरे पास कोई भी इमेज पड़ी है, जैसे ये वाली इमेज यहाँ पे मेरा लोगो है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। मैंने मेरे कंप्यूटर में से ये लोगो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है और मैं इसे ओपन करते ही यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये वाटरमार्क आ चुका है ये बीच में। अब मैं देखना चाहता हूँ कि भाई पूरे पेजेस पे आ चुका है कि नहीं ये pdf में, तो मैं इसे ऐड बटन पे यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं ऐड करूँगा यहाँ पे आप देख पाएंगे ये एडिंग वाटरमार्क हो रहा है।
और ये हो चुका है। ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, बहुत सारे पेजेस भी रहेंगे तो भी ये फटाक से हो जाता है। डाउनलोड बटन पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे pdf ओपन हो रही है और ये लर्न मोर लोगो हर एक पेज पे आपको यहाँ पे ऐड होते हुए दिखाई दे रहा है। क्या बात है, हर एक जगह पे लर्न मोर का लोगो आ रहा है, राइट। बेसिकली आपको ये पता चला होगा कि भाई pdf के साथ हम क्या-क्या नहीं कर सकते। वैसे आप pdf को यहाँ पे प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं, मतलब पासवर्ड देना है, pdf को अनलॉक कर सकते हैं, pdf को कॉम्प्रेस भी कर सकते हैं। चलिए कॉम्प्रेस करके देख लेते हैं। तो कॉम्प्रेस pdf के लिए मैं चूज फाइल पे जाता हूँ और यहाँ पे मेरे पास pdf पड़ा है, तो ये फाइल मैं pdf कॉम्प्रेस के लिए लेता हूँ। लेकिन इसकी साइज़ क्या है उसके ऊपर माउस रखिए, साइज़ लिख के आ जाता है, या फिर उसी के ऊपर आप राइट क्लिक करोगे और प्रॉपर्टीज़ में जाओगे तो उस फाइल की साइज़ पता चल जाती है आपको। 739 के बी लगभग साइज़ है, 740 के बी है। मैं कॉम्प्रेस करना चाहता हूँ, मैं इसे ओपन करूँगा, ये फटाफट अपलोड हो रहा है और उसके बाद यहाँ पे ये कन्वर्टिंग टू कॉम्प्रेस pdf भी हो रहा है, होने दो इसे, और ये हो चुका है। अब इसे आप जैसे ही डाउनलोड करोगे, यहाँ पे आपको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपको फिर से डाउनलोड करना होगा। ये देखिए, क्योंकि मुझे इसकी साइज़ देखनी है ना, तो बेसिकली इसे मैंने ओपन किया। अभी डाउनलोड करो, इसका नाम सपोज दे दो कॉम्प्रेस फाइल करके, मैंने नाम दे दिया कॉम्प्रेस फाइल, और मैंने इसे डाउनलोड फोल्डर में सेव कर दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आ चुका है। मैं इसे शो इन फोल्डर में करता हूँ। यहाँ पे बॉटम में आप देख लीजिए कॉम्प्रेस फाइल आ चुका है। मैं इसे क्लिक करता हूँ, शो इन फोल्डर करता हूँ और इसकी साइज माउस पॉइंटर उसके ऊपर रखिए या फिर उसके ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाइए और उसकी साइज़ देखिए 454 के बी। क्या बात है, इतनी कॉम्प्रेस, राइट। तो लगभग यहाँ पे 40% साइज रिड्यूस कर दी इसने। तो ये सारी चीज़ें आपको ऑनलाइन फ्री में मिल रही है। उस वेबसाइट का नाम है light P D F dot com. Description में हमने लिंक दी है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे फ्री में मिलती है, तो आप ज़रूर इस वेबसाइट पे एक बार विजिट कीजिए, चेक कीजिए आपकी काम की चीज़ें यहाँ पे pdf के साथ। मतलब pdf को आप जेपीजी में कन्वर्ट करना है, जेपीजी को pdf में कन्वर्ट करना है, Word to Excel, Excel to PDF, ऐसे ढेर सारी चीज़ें आपको एक जगह पे मिल रही है, तो क्यों ना आप इसका बेनिफिट उठा ले। सो कैसे लगा दोस्तों ये वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिए। साथ ही में चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पे जरूर क्लिक कीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और हमारे जितने भी चैनल है उनके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए, जरूर चेक करना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.